सबसे पहले तो मैं दिल्ली की दो करोड जनता को बहुत बहुत दिल से आभार व्यक्त करना चाहता हूँ और सच कहूं तो आज आभार व्यक्त करने के लिए शब्द नहीं है क्योंकि पहली बार शायद काम की राजनीती को इतना बड़ा सम्मान किसी चुनाव में मिला है और यह उमीद लोगों को दिल्ली के लोगों से थी दिल्ली की जनता से थी दिल्ली की जन्ता से जितनी उम्मीद थी उससे कहीं जादा उससे कहीं पर्चर मातरा में सम्मान काम की राजनीती को दिल्ली की जन्ता ने दिया प्यार महबत की राजनीती को दिया नफरत की राजनीती को सरे से निकारा निकारा सब्तर में से 62 सीटें और लगातार दूसरी बार इतनी बड़ी बंपर जीत दे कर दिल्ली के लोगों ने फिर सिद्ध किया है कि देश की राजधानी में देश के वो लोग रहते हैं, वो वोटर्स रहते हैं देश भर से आरगवे वो लोग रहते हैं जो काम को पसंद करते हैं जो ये चाहते हैं कि सरकारों का काम लोगों के लिए सुविधाएं देना है लोगों की जिंदगी में सहयोग करना है लोगों के परिवार को समरिद बनाना है और अल्टिमेटली राष्ट को समरिद बनाना है काम करना है आज दिल्ली के लोगों ने बताया है कि काम का राजनीती का development model जो है वो केजरिवाल जी का development model है उससे economy भी आगे बढ़ेगी उससे परिवार भी आगे बढ़ेगा और उससे देश भी आगे बढ़ेगा आज ये सिध्ध हुआ है कि देश के लिए काम करने का मतलब अपने देश से प्यार करने का मतलब है अगर आप राजनीती में हैं अगर आप सरकार में हैं तो देश के बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा की विवस्ता करिए और सारे बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा की विवस्ता करिए आज देश भक्ती का मतलब है कि देश के हर आदमी के लिए अच्छा इलाज उपलब्त कराईए आज राष्ट भक्ती का मतलब है कि आप देश के सब लोगों को हर घर को अच्छी 24 घंटे सस्ती दरों पर या affordable cost पर बिजली उपलब्त कराईए पानी उपलब्त कराईए ये सब देश भक्ती है देश की महिलाओं के लिए सुरक्षा देना देश भक्ती है आज और आज इसकी राजनिती को दिल्ली के लोगों ने मोहर लगाई है मैं बहुत गरवानवित महसूस कर रहा हूँ एक दिल्ली का नागरिक होने के नाते और दिल्ली का एक पॉलिटिकल करेकरता होने के नाते इसके साथ साथ दिल्ली के लोगों ने एक और मैसेज दिया और संदेश साफ है कि अरविंद केजरिवाल हमारा बेटा है हमारे भाई है बहुत कुछ जहर नफरत फैलानी की कोशिश की गई मैं उस पर नहीं जाओंगा अब चुनाव खत्म हो चुका है लेकिन फिर भी दिल्ली के लोगों ने बहुत खुले दिल से जवाब दिया कि अरविंद केजरिवाल हमारा बेटा है आज मैं अभी थोड़ी दिर पहले दिल्ली के विधायक दल की बैठक से आ रहा हूँ नबनियुक्त विधायकों ने सभी ने 62 विधायकों ने एक सवर से फैसला लिया कि अरविंद केजरिवाल जी हमारे विधायक दल के नेता होंगे और वही दिल्ली के अगले मुख्यमंतरी होंगे ऐसे देखें तो एक आप्चारिक डिसीजन था पर फिर भी सबने एकमत से लिया और उसके बाद ये तैकिया कि 16 तारिक को 16 फरवरी को मुख्यमंतरी जी का शपत ग्रहन समारो होगा राम डिला मैदान में होगा और पहले की तरह ही दिल्ली की सभी जनता से मेरी अपील है कि आपका बेटा आपका भाई अर्विन केजरिवाल जी 16 तारिक को जब शपत लेंगे तो बड़ी से बड़ी संख्या में पहुँचकर वहाँ वपस्ते थों और उनके आशिरवाद दें उन्हें अपना प्यार दें उन्हें आशिरवाद दें कि वह अगले 5 साल भी जितने काम पिछले 5 साल में किये उससे जादा काम कर सकें उनका होशला बढ़ाएं कि सभी लोगों को आना है और दस बजे से शबत घेंट समारों होगा ग्राम लिला मैदान में तो मैं आज आपके माध्यम से दिल्ली के लोगों से यहीं अपील करना चाहता हूं कि सभी लोग दिल्ली के सभी दिल्ली वासी आएं और वहां अर्विंद केजरिवाल जी के स्वास्त बिजली पानी जैसे मुद्दे लोगों की जिंदगी से जुड़े एहम मुद्दे राजनीती के कोर में हो थेंक यू जब होगा तो बता देंगे आपको से बहुत पर देंगे अपको उस पर देंगे करें आपको कहा हो जिए की बढ़ाई और साथे साथ ये कहा कि निश्चित ही हनुआ जी के शरन में जो आता है उसको आशेवार देंगा है अब समय आगे आगे है कि हनुमान जाइसा स्ब्स्ट के ही लोग लेंगे कोई और सुले तारिक्षा यह फिर से एक दिल्ली के लॉइंड और्डर की सिच्वेशन पर बड़ा सवाल है कि कैसे दिल्ली में सरयाम गोली बारी हो रही है और यह इस तो